Prabhas, I'm really sad, but he was like a joker.
Prabhas को बोला था JOKER के अरशद वारसी अब मांगेंगे माफी, क्योंकि क्योंकि एक एसोसिएशन जो है CINTAA, वहां पर हो गई है कंप्लेंट अरशद वारसी की कि कैसे एक तेलुगु एक्टर है, उन्होंने वो भी एक एसोसिएशन MAA करके एसोसिएशन है, उसके वो प्रेसिडेंट है।
बिल्कुल नहीं। हाँ, बिल्कुल जी। हाँ जी। ओके। ठीक है।
उन्होंने Poonam Dhillon जी जो है CINTAA के प्रेसिडेंट, उनको बोला कि ये तो बहुत ही गलत कर दिया है, कंप्लेंट करी है ऑफिशियल।
क्या? तो?
और अरशद के लिए, मेनली अरशद के जो कमेंट्स हैं उसके लिए कि वो कैसे किसी को JOKER बोल सकते हैं, कैसे किसी को ऐसे गलत बोल सकते हैं।
भाई अगर ऐसे कंप्लेंटें चली गई CINTAA पे, फिर उनकी तो फाइलें भरती जाएंगी भरती जाएंगी, ऐसे कैसे चलेगा?
भाई
खासकर सारी कंप्लेंट तो हमारे नाम पे दर्ज होंगी फिर।
नहीं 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 नहीं, वो आपस में आर्टिस्ट आर्टिस्ट वाला है ना, उन्होंने वो साउथ और नॉर्थ वाला हिसाब किताब जो है थोड़ा सा वो एंगल बीच में डाला है, क्योंकि ये जो है ना विष्णु मंजू जो है ये प्रेसिडेंट है मूवी आर्टिस्ट एसोसिएशन MAA के प्रेसिडेंट, और इन्होंने कंप्लेंट दी है Poonam Dhillon जी को जो कि है सिने एंड टीवी आर्टिस्ट एसोसिएशन की प्रेसिडेंट।
ओ हाँ, एक तो ये जो, हाँ जी, ओके, हम्म, करेक्ट,
अब उस पे Poonam Dhillon जी ने खुद ही मतलब मामले को ऐसे देखते हुए, संज्ञान लेते हुए, कॉग्निजेंस लेते हुए, देखे कितने अच्छे अच्छे वर्ड ला रहा हूं मैं, उसके ऊपर उन्होंने खुद ही कहा कि ऐसा बिल्कुल उन्होंने अपनी उस पे रोशनी डाली है।
हम्म, हाँ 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 हाँ, जी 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 जी, मैग्नीफाइंग लेंस लगाते हुए, जी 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 जी, और
उन्होंने कहा है कि आ, मुझे नहीं लगता कि अरशद ने जो कहा है ये प्रभास के लिए पर्सनली कोई कमेंट किया है, मतलब ऐसा लगता है कि शायद उनके कैरेक्टर के ऊपर कहा होगा, जो फिल्म के अंदर, जो Kalki के फिल्म के अंदर जो कैरेक्टर है उसके बारे में कहा होगा, लेकिन फिर भी मैं चाहूंगी कि अरशद इसके ऊपर अपनी सफाई दे।
हम्म, करेक्ट, बिल्कुल नहीं, क्यों दे भाई?
अरे अरे भाई,
भाई फिल्म के ऊपर बोला, कैरेक्टर के ऊपर बोला, और सबसे इसका जो वो जाता है जिम्मा, वो डायरेक्टर में जाता है।
हाँ। हाँ, अच्छा अच्छा ठीक है,
अगर JOKER लग रहे हैं, वैसे लग रहे थे, अगर लग रहे हैं तो डायरेक्टर का बहुत बड़ा हाथ है, क्योंकि देखो as an artist, as an actor, आप जब सेट पे आते हो तो आप वही बोलो करोगे ना जो डायरेक्टर बोलेगा, डायरेक्शन देगा।
हाँ ये बात सही है।
तो अगर आप उस प्रक्रिया में JOKER लग रहे हैं और ऑडियंस को लग रहा है, तमाम फिल्म सेलिब्रिटीज को लग रहा है, सो let it be.
यार। देखो इसमें ना एक तो देखो सबने वो क्लिप देखी है अरशद वारसी की, जब उन्होंने कहा था कि यार प्रभास को JOKER बना दिया।
हाँ, बना दिया।
हाँ, तो मतलब वही है कि प्रभास का उन्होंने इस तरीके से कहा है कि जो कैरेक्टर था, क्योंकि आप अगर आपने फिल्म देखी है आपको यही पता चलेगा कि उनको एज अ कॉमेडिक एलिमेंट की तरह यूज किया गया, कॉमिक एलिमेंट की तरह यूज किया गया है, और फर्स्ट हाफ निकल गया कॉमिक एलिमेंट की तरह, उसके बाद भी आके इनफैक्ट जब तक उनका वो मतलब जब उनके आगे भी फाइट सीक्वेंस आते हैं अमिताभ बच्चन जी के साथ जब उनको दिखाते हैं, तब भी वो भाई कॉमेडी कर रहा है वो, क्योंकि मार क्योंकि मारने की कोशिश कर रहा है, मार पा नहीं रहा है, तो वो कॉमेडी तो दिखा रखी है।
हम्म, और क्योंकि बिल्कुल नहीं, बिल्कुल बिल्कुल नहीं, और क्योंकि और एक तो करेक्ट
और बार बार उसकी वो जो साथ में वो जो बुजी दिखा रखी है, बुजी, एक तो नाम इतना फनी रखा है, पता नहीं कोई अब इस पे ना बुरा मान जाए।
बुझी नहीं, एक तो यह है कि जो डबिंग हुई है वो डबिंग बहुत खराब हुई है। दिक्कत ये है, ऐसा लग रहा है कि चैट जीपीटी से बोला कि ये इंग्लिश, ये नहीं नहीं हिंदी जो देखो जोक्स कुछ इंग्लिश में अच्छे लगते हैं, उसी को आप हिंदी में कन्वर्ट करोगे तो उतना इंपैक्टफुल जोक नहीं आएगा वो, मानते कि नहीं मानते, है ना?
शरद भाई, शरद भाई को भी आपने रगड़ दिया बीच में। हाँ ये बात सही है आपकी, बिल्कुल मानते हैं। हाँ।
तो उसके कारण जो वो जोक्स लैंड हुए हैं उसके कारण हल्का सा जोकर लग रहे हैं।
आप तो आप ये कह रहे हो कि लॉस्ट इन ट्रांसलेशन हो गया थोड़ा सा।
करेक्ट,
अगर जोक बढ़िया या पंच लाइन बढ़िया होती तो बंदा कहता कि हाँ ये तो बढ़िया मजा आ गया।
बिल्कुल करेक्ट।
लेकिन अरशद भाई की एक्सपेक्टेशन थी कि मैड मैक्स, क्योंकि जिस तरीके से आप देख रहे थे कि मैड मैक्स या इनफैक्ट बात नहीं, mad mad max fury road वगैरह जिस तरीके से आई और वहां पे टॉम हॉलैंड थे और नहीं टॉम हॉलैंड नहीं थे, Tom Tom Hardy, Tom Hardy थे।
मेल गिब्सन, हम्म हम्म Tom Hardy, और टॉम हार्डी वही है ना जो वो बैटमैन वाली बेन, बेन, ओके
तो वहां पर जब आप देखते बेन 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 वाले हैं, हाँ तो वही है, टॉम हॉलैंड तो स्पाइडरमैन है। ए, टॉमी टॉमी ए, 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 वो जो वो जो शुरू करा था वहां पे वो जो करा था।
हाँ ये ए, वेड़िया वेड़िया हाँ।
लेकिन बात यह है कि वहां पे उनकी एक्सपेक्टेशन ये थी कि फिल्म जो है अगर उसमें ये कॉमिक एलिमेंट्स कम करके, क्योंकि फिल्म जब शुरू होती है बड़ी सीरियस टॉपिक से शुरू होती है, आगे भी बड़ा सीरियस सब कुछ टॉपिक चल रहा है, एंड भी एकदम ऐसे सीरियस नोट पे करा है, और मतलब उसके बीच में इस तरीके के जो साउथ की फिल्मों में हमने अक्सर देखा है कि कॉमेडी कॉमिक एलिमेंट्स इस तरीके से रखे जाते हैं और हीरो कॉमेडी कर रहे होते हैं जबरदस्ती बीच में।
और बिल्कुल जैसे आप बाहुबली भी देखो, आप बाहुबली को भी देखोगे जो फर्स्ट हाफ पहला पार्ट था, करेक्ट।
तो आप तो आपकी मतलब कई ऐसे लोग हैं जिन जिनकी एक्सपेक्टेशन ये होती है कि जब फिल्म सीरियस चल रही है, फिल्म की एक पेस बनी हुई है, जब इस तरीके के आप बीच में कैरेक्टर्स ले आते हो तो ये तो बड़ा ही एटीज और नाइनटीज वाला कॉन्सेप्ट हो गया कि एक कॉमिक कैरेक्टर डाल दिया जस्ट फॉर लाफ्स, कोई रीजन नहीं उसका।
नहीं देखो, मैं वही कह रहा हूँ कि जैसे बाहुबली ने ना एक टेम्पलेट सेट किया, बाहुबली भी कल्ट फिल्म, आप फर्स्ट पार्ट फिल्म का और फर्स्ट हाफ देखोगे ना, बिल्डअप ही हो रहा है, बीच में हल्के से कॉमिक सीन्स आ रहे हैं।
करेक्ट, हाँ।
यही कल्कि में भी हुआ, बहुत ही बेहतरीन फिल्म है, मैंने तीन बार देख ली अभी ओटीटी पर भी, पिताजी को भी दिखा दी, ठीक है।
बहुत बढ़िया, नहीं बढ़िया फिल्म है, मैंने तो थ्री डी में देखी थी, बढ़िया मत, अरे भाई साहब चश्मे पर चश्मा, पराग चश्मा।
और वो जो टेम्पलेट है ना, अच्छा चश्मे के साथ, वेरी नाइस यार, ओ वाह।
<laughs> हाँ
हाँ तो देखो जैसे इस कल्कि में भी यही हुआ था कि पहला हाफ जो था वो बिल्डअप कर रहे थे क्योंकि इसकी ट्रिलोजी आएगी, तीन पार्ट और आएंगे, तो आपको वो बेस एकदम सेटअप करना, माहौल सेटअप करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, पर कॉमिक टाइमिंग जो हुई है खराब, lost in translation हो गया।
हाँ। Correct, lost in translation,
और देखो ये जो नॉर्थ वर्सेस साउथ की आग है ना, ये फैलती जा रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा। शाहरुख खान भी कह गए कि देखो नॉर्थ वर्सेस साउथ में मैं जाता नहीं, it's all Indian cinema.
correct,
और फिर एक चीज होती है सेल्फ क्रिटिसिज्म।
हाँ।
देखो ऐसा है कि पूरे इंडिया में अभी तक तो जो एक एक्टर सामने आया जो अपने आप को सेल्फ क्रिटिसाइज करता है वो आमिर खान साहब।
हाँ, ये अभी रिसेंट में भी उनका पॉडकास्ट भी आया।
उन्होंने डंके की चोट पे बोल दिया कि लाल सिंह चड्ढा इस
डंकी की चोट पे फिर तो शाहरुख को बोलना चाहिए, वो, वो भी तो कुछ कहें कि उनकी उनकी भी एक्टिंग।
<laughs> अरे मतलब
अच्छा ठीक है, आमिर खान।
हाँ मतलब खान साहब ने कह दिया कि लाल सिंह चड्ढा इसलिए नहीं चली क्योंकि मेरी परफॉर्मेंस खराब थी, मैं लोगों से कनेक्ट नहीं कर पाया, ठीक है, वो मानते हैं।
ठीक है
ज्यादा लोग थे उनको वो कनेक्ट नहीं हुई, और वो कनेक्ट इसलिए नहीं हुई क्योंकि मेरा परफॉर्मेंस कमजोर था।
उसी तरह अगर भाई प्रभास के लिए कोई नेगेटिव बोल रहा है तो और बाकी एक्टर्स को मिर्ची क्यों लग रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा।
यार, एक्चुअली इसमें प्रभास के लिए भी नेगेटिव नहीं था। अगर अरशद वारसी की बात को आप सच में ध्यान से सुनो और बिना अगर फेस वैल्यू पे लिए और बिना बगैर मतलब ऐसे गुस्सा खाए और उस पर एकदम से अपना नीजक रिएक्शन देते हुए अगर आप उस बात को समझोगे तो इसका ये मतलब है कि कैरेक्टर को ढंग से नहीं दिखाया गया पर्दे, हाँ बिल्कुल नहीं किया गया।
हाँ। हाँ, पोर्ट्रे नहीं किया गया।
और अगर उसको ऐसे एज अ कॉमिक रिलीफ ही आप बनाए जा रहे हो तो उस सीरियस उस कैरेक्टर को बाद में बंदा सीरियसली कैसे लेगा कि अचानक से वो एक वो बन के आता है कि कर्ण बन के आ गया, सब बन के आ गया।
पर वो हालाँकि वो जो उसकी
अच्छा, आपकी लॉस्ट इन ट्रांसलेशन वाली बात से ना एक चीज और याद आ गई है।
क्या?
इनके जो वो नानी साहब थे ना, नानी साहब, जिन्होंने कहा था कि अरशद जी ने जितनी अपनी फेम ली है वो तो जी इसी से ली है।
हाँ हाँ हाँ। अब उन्होंने कहते मेरा मुँह से निकल गई भैया हमारा ऐसा मतलब नहीं था।
अरे नहीं, बाद में उन्होंने सफाई दी ना कि नहीं हम तो बड़ा पसंद करते हैं उनके काम को, मुन्ना भाई बड़ी पसंद है हमें, ये सब याद आ गया इनको एकदम से।
हाँ हाँ। और अभी देखना हम्म।
और अच्छा मजे की बात और क्या है, उन्होंने साथ में ये कहा कि मैंने जब कहा था तो मेरे पास खाली उतनी क्लिप कट के आई थी जितनी लोग बोल रहे हैं कि वो अरशद वारसी का क्लिप है ना कि, कि वो तो JOKER हो गया है, कह रहे मेरे पास खाली क्लिप कट कट के आई, मैं पैशन के अंदर आ गया और मैंने बोल दिया एकदम से।
हाँ। ये तो ये
और उसके बाद उसके बाद लॉस्ट इन ट्रांसलेशन हो गई मेरी बात, मेरी बात का ना बतंगड़ बना दिया गया, मेरा वो मतलब नहीं था, मेरी बात का कुछ और मतलब निकाल लिया गया।
आहा। पहली बात तो पहली बात तो
नानी साहब, अरशद भाई के साथ आपने सेम चीज करी थी,
और और नैनी साहब आपने ना मीडिया वाली हरकत कर दी।
वाह,
आपने हल्का सा बस देखा उसी का आपने अगला पिछला सब अज्यूम करके बोल दिया।
यही तो बात है।
ऐसा नहीं करना चाहिए। आप इतने बड़े एक्टर हैं मैंने आपकी इतनी फ़िल्में देखी मैं रोया हूँ वो फ़िल्म देख के बहुत सारी।
तो देखो जर्सी इतनी बढ़िया फ़िल्म थी और नहीं बिल्कुल कल्ट फ़िल्म है।
जर्सी वही तो मैं कह रहा हूँ कल्ट फ़िल्म।
और मैं तो ये कह रहा हूँ कि जो यहाँ पे बॉलीवुड में बनी, शाहिद भाई ने करी, सब कुछ अच्छा था उसके अंदर, लेकिन ओरिजिनल वाली बात नहीं आ पाई।
हम्म बिल्कुल।
बढ़िया काम आपने करा, हम इसको बिल्कुल डिस्क्रेडिट नहीं करेंगे, लेकिन बात इतनी सी है कि जो आपके साथ हुआ आपने वही सेम अरशद भाई के साथ किया कि आपकी गलती, अगर आपको लगता है कि वो अरशद भाई की गलती थी तो उनकी गलती और आपकी गलती में कोई खास फर्क बचा नहीं है।
और मुझे समझ नहीं आ रहा ये डिबेट क्यों चल रही है? अभी ऋषभ शेट्टी उन्होंने नेशनल अवार्ड जीता कंतारा के लिए वो बोल गए जी बॉलीवुड इंडिया को नेगेटिव वे में दिखाता है।
हाँ
बताओ ये क्या करने वाली वो अच्छी बातें क्यों हो रही हैं ये?
यार पता नहीं, अजीब सी बातें हो जाती हैं। बाकी बाकी एक एक चीज और है,
बताओ आप पूरा वर्ल्ड इंडिया सिनेमा को जानते हैं बच्चन साहब के लिए। आप वियतनाम जाओ बाली जाओ वहाँ अभी भी शाहरुख खान कुछ कुछ होता है गाने गाते हैं।
हाँ नहीं कर लेते हैं
मतलब हमने ग्लोबली इंडियन सिनेमा ने बहुत छाप छोड़ी है।
यार, सब कुछ है। मतलब मैं कह रहा हूँ कि Indian cinema है ये, कोई ऐसी बड़ी बात इसमें वो नहीं है कि रीजनल वाला एंगल नहीं ले रहे हैं, लेकिन इसमें एक चीज और है, अरशद भाई के तारे सितारे भी थोड़े आगे पीछे चल रहे हैं।
Again I am using Indian cinema. हम्म। ना। हाँ।
अरशद भाई का एक पुराना कोई इंटरव्यू आ गया सामने जिसमें वो कह रहे थे कि मेरे घर पे जो लोग काम करते हैं वो लोग साउथ की फिल्में देखते हैं और बड़ा पसंद करते हैं, और साथ ही साथ उन्होंने ये कह दिया कि करना ही क्या है साउथ में, तो क्या चले जा रहा है चले जा रहा है, एंटरटेनमेंट है, मास वैल्यू है, माइंडलेस है, एक्शन है, कुछ भी हो रहा है।
हाँ।
अब उस चीज को लेकर और ट्रोल कर रहे हैं। आप कह रहे हो नॉर्थ साउथ नहीं करना, लो कर दिया, लो हो गया।
यार अरशद भाई बड़े जॉली जॉली एलएलबी टाइप के कैरेक्टर है यार मुँह से निकल जाती है।
हाँ वो वो बात सही है कि
अभी पार्ट थ्री भी आ रही है उनकी जॉली एलएलबी अच्छी होगी वो।
उसमें तो दोनों होंगे, अक्षय अक्षय पाजी और अरशद भाई दोनों होंगे।
हाँ दोनों होंगे। अच्छी फ़िल्म होगी हाँ।
तो मैं मतलब कहने का ये है कि देखो अरशद भाई थोड़ा सा फनी तरीके से बोल जाते हैं, आप उनके इंटरव्यूज देखो, बाकी भी देखो, इनफैक्ट जिस इंटरव्यू में से एक क्लिप काट के निकला है वो पूरा इंटरव्यू भी देखो, वो मस्ती करते रहते हैं, हर बात को सीरियसली नहीं लेना भाई।
हम्म। बिल्कुल। हाँ यार।
और वो लगातार ये उसमें इंटरव्यू में भी यही बात बोली, कहते हैं एक तो ना ये लोग आजकल सिनेमा वाले सीरियस बड़े हो गए हैं। इनफैक्ट Kalki के जो डायरेक्टर हैं उन्होंने बड़ी अच्छी उसके ऊपर ट्वीट ना, कैसी बातें कर रहे हो ये, कमाल हो गए जी, नाग नहीं है नगीना है वो, इंडिया के इंडिया के इतने बढ़िया डायरेक्टर है वो।
सपोर्ट करो। हाँ। नाग अश्विन। अरे वैसे ही नाग अश्विन। ठीक है। हाँ, बिल्कुल नगीना है। क्या विजन है।
उन्होंने बाद में एक ट्वीट करके ये भी कहा कि भाई देखो ये जो नेगेटिविटी है ये रुक जानी चाहिए, हमें नॉर्थ और साउथ और इस सब में नहीं पड़ना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल।
और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि अरशद भाई की जो चॉइस ऑफ वर्ड्स थी वो ठीक नहीं थी।
अच्छा कह दिया एंड में।
ये कह दिया कि choice of words could have been better Arshad भाई, लेकिन साथ में ये भी कहा कि कोई बात नहीं अरशद भाई कि आप अगर आपको अच्छा नहीं लगा है तो मैं अगली बार और मेहनत करूंगा और आप अब की बार मैं कोशिश करूंगा कि आप जब फर्स्ट डे फर्स्ट शो देख के आओ Kalki 2 का, तब आप बोलोगे प्रभास से बढ़िया कैरेक्टर कोई था ही नहीं, मैं इतनी मेहनत करूंगा और आपके बच्चों के लिए बुजी वाले टॉयज भी भिजवाऊंगा।
हम्म। नहीं तो आप ये कह रहे हैं कि अरशद भाई को कहना चाहिए था प्रभास का जो कैरेक्टर है वो जोकर नहीं क्लाउन लग रहा था, चॉइस ऑफ वर्ड्स।
यार चॉइस ऑफ वर्ड्स नहीं है, उन्होंने जिस तरीके से कहा ना वो एक, क्योंकि यार वो कट के निकल गया, एक बातचीत के बीच की बात थी, तो लोगों को ये लगा कि उन्होंने डायरेक्टली प्रभास को जोकर बोल दिया।
हम्म हम्म।
मेरी तो इस बात पे भी आपत्ति है कि भाई साहब जोकर बोलना कोई गाली नहीं है, जोकर अपने आप में कोई गाली नहीं है भाई, अच्छा काम करते हैं, मेहनत का काम करते हैं।
भाई जब ताश के सारे पत्ते खत्म हो जाते हैं ना तो जोकर ही सबके काम आता है, पहले ही बता रहा हूं मैं।
ये तो आप ये तो आप वैसे कह रहे हो कि आप मैं, मैं आपको ये बोलता हूँ कि जोकर अगर अपने आप में गाली होती है, इतना खराब अगर कोई काम होता, इतना खराब कैरेक्टर होता, आप लगा लो कि जोकर नाम की जो फिल्में बन रही हैं वो ऑस्कर जीत रही हैं।
हाँ। अरे हाँ, क्या बात कर दिया आपने, इसके लिए आपको टेन थाउजेंड यूनिट्स मिलेंगे।
जोकर यूनिट्स <laughs> मैं फ्यूचर प्रूफ प्लानिंग कर रहा हूँ <laughs> लेकिन मैं कह रहा हूँ कि वहां पे ऑस्कर मिल रहा है जोकर पे।
<laughs> या या या
अभी दूसरी फिल्म भी आ रही है, ओकेन फीनिक्स जो है, यही नाम है ना या प्रोनाउंसिएशन कुछ अलग सा है उनका।
हाँ बिल्कुल हो गई, वॉकिंग फीनिक्स।
ओह my गॉड, ठीक है, ये ये ज्यादा बेहतर जानते हैं हमसे पुराने हैं।
या
<laughs> लेकिन मैं ये कह रहा हूँ कि साथ में आप हीथ लेजर को देख लीजिए डार्क नाइट के अंदर किस तरीके से उन्होंने जोकर का रोल पोर्ट्रे किया था और कितने लेयर्स हैं यार।
हाँ, तो किस तरह से प्रभाव प्रभावित हुए थे वो यार।
बिल्कुल वो सारी बातें हैं कि जोकर अपने आप में कोई गाली नहीं है।
हम्म,
जोकर का मतलब है कि भाई जो मजाक कर रहा है, मस्ती कर रहा है, हंसी खेल कर रहा है, मतलब उस फिल्म के अंदर अगर आप प्रभास को जोकर बोलते हो तो वो हंसी ठिठोली कर रहे हैं उस फिल्म के अंदर, लगातार कर रहे हैं।
और हमने एंजॉय किया था।
तो जोकर बोलना कोई गाली नहीं है भाई। अगर बोल भी दिया ना तो उसके ऊपर आप अपनी ईगो, एक तो किसी और के बिहाफ पे तुम अपनी ईगो हट करा के क्यों बैठे हो नानी भाई?
प्रभास को पता ही नहीं उनके बारे में क्या चल रहा है, वो मस्त अपनी शूटिंग चाल <laughs> जारी कर रहे हैं।
अलग चल रहा है यहाँ पे, एसोसिएशन पे एसोसिएशन, आपस में लेटर लेटर खेल रहे हैं।
<laughs>
व्हाट इज दिस यार?
तो ऐसा है, आपको क्या लग रहा है ये जो पूरा ये फसाद हुआ है इसके बारे में आपका क्या कहना है? अरशद भाई को माफी मांगनी चाहिए या देखो प्रभास को और इंप्रूव करना चाहिए according to selection of his roles, character? क्या लग रहा है वो सब कमेंट सेक्शन में बेडर, बेडर होता है नीडर होता है, बेझिझक नीडर, नीडर होके बता दो।
बेझिझक, निडर होके, अभय होके, बिल्कुल वो आप लिख देना कमेंट सेक्शन।
हाँ बिल्कुल, हाँ, डर के आगे जीत है, बॉलीवुड का विलन रंजीत है।
ये बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, क्या बात है जी।
ऐ,
इसी बात पे हम वीडियो खत्म करते हैं। मेरा नाम है abhishek manchanda, आप देख रहे हैं स्विच।
मेरा नाम है रमित और आप देख रहे हैं स्विच।